Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 23 DECEMBER 2021 और 23 DECEMBER 2021 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो करंट अफेयर्स 2021 के क्वेश्चन बनते हैं तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग। चाय के प्याले के साथ आज टुडे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 23 DECEMBER की हमें करंट की बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और इसके पास लगे Bell icon के घंटे को दबा लेना, ताकि हम जैसे ही सुबह इंडिया करंट से संबंधित या और कंप्यूटर से संबंधित, महिला बाल विकास से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करो और शेयर करना। और PDF हमारी टेलीग्राम पर PRATAP CLASSES सर्च करके वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विकास परियोजनाओं की शुरुआत की है? तो अभी गोवा राज्य में, कहाँ पर है? गोवा राज्य में हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई विकास परियोजनाओं की शुरुआत की है, क्योंकि अभी 19 DECEMBER को क्या है, गोवा मुक्ति दिवस मनाया गया था। कौन सा? गोवा मुक्ति दिवस 19 DECEMBER को मनाया गया था, क्योंकि गोवा है वो 1961 में पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ था। तो इस अवसर पर अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई इसमें विकास परियोजनाओं की शुरुआत की है। मुख्य तथ्य देखो, गोवा मुक्ति दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोवा में 650 करोड़ रुपए से अधिक की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। 650 करोड़ रुपए की लागत से अभी कई इसमें क्या है, विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। उन्हों-, उन्होंने समारोह में स्वतंत्रता सेनानी और ऑपरेशन विजय के दिग्गजों को भी सम्मानित किया है। जो स्वतंत्रता सेनानी हैं और ऑपरेशन विजय के जो दिग्गज हैं उनको भी इस अवसर पर सम्मानित किया है। तो अब गोवा में कई इसमें कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, जिसमें देखो मैं आपको बता देता हूँ, एक तो 28 करोड़ की लागत से अगुआड़ा किला जेल संग्रहालय का पुनर्विकास किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में। और अभी गोवा मेडिकल कॉलेज और अस्पताल भी इसमें बनाया गया है, इसका भी उद्घाटन किया है। तो इस वजह से क्या है कि इसमें कई परियोजनाओं का उद्घाटन अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या है, गोवा में किया है। तब गोवा की बात है तो गोवा की राजधानी क्या है, पणजी। गोवा के मुख्यमंत्री कौन है, प्रमोद सावंत। कौन है? प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री। और वर्तमान में गोवा के राज्यपाल कौन है, श्रीधरन पिल्लई। कौन है? श्रीधरन पिल्लई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया गया है 22 DECEMBER को। कब मनाया गया है? वो 22 DECEMBER को मनाया गया है। और 22 DECEMBER क्या है कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है 22 DECEMBER को विश्व का। उत्तरी गोलार्ध में क्या है, सबसे छोटा दिन होता है 22 DECEMBER को, और सबसे बड़ी रात होती है 22 DECEMBER को। तो ये जीके की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए कि राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया है, 22 DECEMBER को। मुख्य तथ्य देखो, भारत 2012 से हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाता है। कब? 2012 से हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाता है। यह दिन गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। यह पूछा जा सकता है कि यह दिन गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है और इस वर्ष राष्ट्र रामानुजन की एक जयंती मना रहा है। किस अवसर पर? 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस के अवसर पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गैब्रियल बोरिक किस देश के सबसे युवा राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो अभी चिली के हैं जो गैब्रियल बोरिक हैं वो चिली देश के सबसे युवा राष्ट्रपति चुने गए हैं। कौन से? पैंतीस वर्षीय पैंतीस वर्षीय आयु जो उनको जो गैब्रियल बोरिक है वो सबसे युवा राष्ट्रपति चुने गए हैं। मुख्य तथ्य देखो, पैंतीस वर्षीय गैब्रियल बोरिक ने चिली के राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल कर चिली के सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति ये चुने गए हैं। बहुत ही कम उम्र के जो युवा राष्ट्रपति ये चुने गए हैं गैब्रियल बोरिक। उन्होंने चुनाव में अपने विपक्षी जोस एंटोनियो कास्ट को हराया था। अब किसको हराया था? जोस जोस एंटोनियो को कास्ट को हराया और गैब्रियल बोरिक है वो मार्च 2022 में पद ग्रहण करेंगे। कब? 2022 में, मार्च 2022 में पद ग्रहण करेंगे। अब चिली की बात है तो अब चिली की देखो, चिली की राजधानी क्या है? सेंटियागो। क्या है? सेंटियागो। और चिली की मुद्रा क्या है? पेसो। और चिली के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? सेबेस्टियन पिनेरा। कौन है? सेबेस्टियन पिनेरा। और 2022 से कौन होंगे? गैब्रियल बोरिक, मार्च 2022 से सबसे युवा राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी को 2025 तक बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में शामिल किया गया है? तो अभी किस खिलाड़ी को किया गया है? तो पीवी सिंधु को। किसको? पीवी सिंधु को अभी 2025 तक बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में, सदस्य के रूप में इन्हें शामिल किया गया है। इसमें पाँच सदस्य के रूप में इन्हें शामिल किया गया है। मुख्य तथ्य देखो, पूर्व विश्व चैंपियनशिप पीवी सिंधु को पाँच अन्य लोगों के साथ बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। कितने? पाँच अन्य लोगों के साथ इसमें क्या है, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट के चैंपियनशिप पीवी सिंधु को इसमें शामिल किया गया है। इसमें छह सदस्यों में क्या है, एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का इसमें अभी फैसला होगा। अभी छह सदस्यों में कौन अध्यक्ष है और कौन उपाध्यक्ष है। तो अभी पीवी सिंधु को अभी 2025 बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के अध्यक्ष सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव का टैग दिया है? तो अभी पंजाब सरकार ने। किसने? पंजाब सरकार ने। क्या है, पंजाब सरकार के राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव का टैग दिया है। किसने? पंजाब ने। मुख्य तथ्य देखो, पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह ने चन्नी ने भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को एक वार्षिक उत्सव, राज्य उत्सव घोषित किया है। जो पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? चरणजीत सिंह चुन्नी। इन्होंने क्या है, भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को एक वार्षिक राज्य उत्सव घोषित किया है और इसकी घोषणा पच्चीसवीं श्री भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को हरी झंडी दिखाने के दौरान की गई थी। कब है इसकी घोषणा? क्या है? पच्चीसवीं श्री भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को क्या है, हरी झंडी दिखाने के उत्सव पर की गई थी। अब पंजाब की बात है तो पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। क्या है? पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। पंजाब के राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। और पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? चरणजीत सिंह चुन्नी। कौन है? चरणजीत सिंह चुन्नी। तो इसके साथ साथ जो भी राज्य आते हैं, मैं मुख्यमंत्री और राज्यपाल की आपको क्यों बताता हूँ, क्योंकि पिछले जो ग्रुप डी का 2018 में एग्जाम हुआ था उसमें जो है मुख्यमंत्री भी पूछे जाते हैं कि अभी जो मैंने PDF देखी थी उसकी पीछे जो जितने भी एग्जाम हुए ग्रुप डी के मैंने देखा था कि उसमें क्या है कि पुरस्कार से संबंधित और किसकी पुस्तक लिखी हुई है उससे संबंधित और क्या है भी कौन से राज्य का राज्यपाल बना है उससे संबंधित भी करंट के है जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चीन में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में चीन में क्या है, भारत के अगले राजदूत के नियुक्त किया गया है प्रदीप कुमार को। किसको? प्रदीप कुमार को क्या है, चीन में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। मुख्य तथ्य देखो, वरिष्ठ भारतीय राजनयिक प्रदीप कुमार रावत को जो चीनी राजनयिकों के साथ बातचीत करने में क्या है, पारंगत है। यह प्रदीप कुमार क्या है, चीनी जो राजनयिक है उनके साथ क्या है, बातचीत करने में पारंगत है, इसलिए उन्हें क्या है, चीनी जो है अभी भारत के जो आगे राजदूत है उनको नियुक्त किया जाएगा। को चीन में भारत का अगला राजदूत है नियुक्त किया जाएगा। अभी वर्तमान में जो प्रदीप कुमार रावत है वो वर्तमान में क्या है, नीदरलैंड में देश के राजदूत हैं। कहाँ पर है? नीदरलैंड में है राजदूत वर्तमान में है। तो आगे इनको कहाँ नियुक्त किया जाएगा? चीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य राज्य की सरकार 25 दिसंबर को फ्री स्मार्टफोन योजना लागू करेगी? स्टार लगे लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है आपके लिए कि कौन सी राज्य सरकार है जो 25 दिसंबर से फ्री स्मार्टफोन योजना लागू करेगी, तो वो है यूपी सरकार। कौन है? यूपी सरकार अभी 25 दिसंबर से फ्री स्मार्टफोन योजना लागू करेगी। मुख्य तथ्य देखो, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ, कौन है मुख्यमंत्री? योगी आदित्यनाथ सरकार 25 दिसंबर को महत्वाकांक्षी मुफ्त स्मार्टफोन योजना शुरू करने के लिए तैयार है। और 25 दिसंबर को क्या है, वरिष्ठ भाजपा नेता और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती है। तो इस अवसर पर क्या है, जो योगी आदित्यनाथ है वो क्या है, मुफ्त स्मार्टफोन इनको क्या है, फ्री योजना लागू करेगी। तो इसके बारे में मैं कुछ और बता देता हूँ, क्योंकि जो राज्य सरकार है वो स्नातक और जो अंतिम वर्ष के क्या है, इससे ऊपर या अंतिम वर्ष के जो छात्र हैं उनको स्मार्टफोन व टेबलेट वितरित करेगी। और 25 दिसंबर से क्या है, यह युवाओं को साठ हज़ार स्मार्टफोन और चालीस हज़ार टेबलेट बांटेगी। कितनी? साठ हज़ार स्मार्टफोन और चालीस हज़ार टेबलेट वितरित करेगी। और 25 दिसंबर से यह फ्री स्मार्टफोन योजना लागू करेगी यूपी सरकार। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ब्रह्मोस एयर एरोस्पेस के सीईओ और एमडी नियुक्त किया गया है? इसमें बताना है कि किसे ब्रह्मोस और एरोस्पेस के सीईओ और एमडी नियुक्त किया गया है, तो वह है अतुल दिनकर राणे। कौन है? अतुल दिनकर राणे को अभी ब्रह्मोस एयर एरोस्पेस के सीईओ और एमडी नियुक्त किया गया है। मुख्य तथ्य देखो, अतुल दिनकर राणे को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूजर मिसाइल बनाने वाली ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। किसको? अतुल दिनकर राणे को। अब ब्रह्म ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड के संस्थापक कौन है? शिवथनु पिल्लई। कौन है? शिवथनु पिल्लई। और इसकी स्थापना हुई थी बारह फरवरी उन्नीस सौ अठानवे को। और इसका मुख्यालय क्या है? नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड का मुख्यालय नई दिल्ली और इसकी स्थापना बाई बारह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुई थी। इसके अब नए सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया गया है? अतुल दिनकर राणे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम धन जन धन योजना में लाभार्थियों को कितने करोड़ का आंकड़ा पार किया है? तो अभी पीएम जो जन धन योजना है उसमें अभी चौवालीस करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है लाभार्थियों ने। जो प्रधानमंत्री जन धन योजना है उसमें लाभार्थियों ने चौवालीस करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। मुख्य तथ्य देखो, केंद्रीय केंद्र की वित्तीय समायोजन समावेशन योजना प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत लाभार्थियों की कुल संख्या चौवालीस करोड़ का आंकड़ा पार कर गई है। इसमें क्या है, सबसे अधिक तो उत्तर प्रदेश और उसके बाद बिहार का नंबर आता है। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक खातों के साथ बिहार के बाद सबसे ऊपर है। और इसकी शुरुआत हुई थी जो 28 अगस्त 2014 से की गई थी। कब है? 28 अगस्त 2014 को पीएम जन धन योजना की शुरुआत की गई थी और अभी चौवालीस करोड़ जो लाभार्थी हैं उसका आंकड़ा पार कर चुकी है। अब पिछले वीडियो का क्वेश्चन था, हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी है? तो अभी उत्तर प्रदेश में। किसमें? उत्तर प्रदेश में अभी गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी है। किसने? अभी नरेंद्र मोदी ने, जो कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। और इसकी लंबाई होगी पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा और छत्तीस हज़ार दो सौ करोड़ से अधिक लागत से ये बनाया जाएगा। अब कल के लिए आपके लिए क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य ने खेल को बढ़ावा देने के लिए खेल नर्सरी योजना शुरू की है? तो अभी किस राज्य ने खेल को बढ़ावा देने के लिए खेल नर्सरी योजना शुरू की है? हरियाणा, जम्मू कश्मीर, पंजाब और सिक्किम। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अभी जो कल आज वीडियो मैंने अपलोड किया था, कल वीडियो मैंने अपलोड किया था, उसमें एक दो विद्यार्थियों ने जवाब दिया था। सारे विद्यार्थी कमेंट में जवाब दिया करो, क्योंकि पीछे मैं क्वेश्चन क्यों देता हूँ, क्योंकि आपका जो भी करंट है वो तैयार हो सके। जो पीछे के क्वेश्चन है मोस्ट मोस्ट मैं आपको पीछे इसलिए देता हूँ क्योंकि वो आपको रिवाइज हो सके और याद रहे। तो कैसा लगा आज का वीडियो हमारा? वीडियो को शेयर करना, जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना और PDF हमारी डेली आपको शाम को PRATAP CLASSES चैनल पर उपलब्ध हो रही है। तो लगातार इस वीडियो के साथ सुबह करंट की क्लास है उसके साथ बने रहिए। और शाम को मैंने क्या है अब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री और आज कल मैंने क्या है इसमें वो राज्यपाल से संबंधित टॉप पचास क्वेश्चन आपको उपलब्ध करवा दिए और आज मैं आपको मुख्यमंत्री से संबंधित टॉप पचास क्वेश्चन उपलब्ध करवाऊंगा और उसके बाद में पंचायती राज से संबंधित भी आपको उपलब्ध कराऊंगा, क्योंकि आने वाली एग्जाम है सत्ताईस अट्ठाईस दिसंबर को अभी ग्राम विकास अधिकारी का एग्जाम होने वाला है। तो उसके लिए मैंने पॉलिटिकल से संबंधित टॉप पचास क्वेश्चन है वो, वो उस वीडियो में उपलब्ध करवाए हैं। तो, तो धन्यवाद दोस्तों, Jai Hind Jai Bharat.